पल्लू बहुत लग गया है वेल्कम बेक टू माइन व्लॉग और फाइनली वो दिन आ गया जब हम लोग गाउं से धरदुन जा रहे हैं और दस वारा दिन थे वो कैसे निपटे कुछ पता ही नहीं और अभी मैं नहाने जा रहे हूं इन लोगों को कपसे उठा रहे हूं कि य हां के आती हूं तैयार हो जाती हूं और इसके बाद पर एक फास्ट करना इन सब को भी उठा के तयार करना है तो अच्छा तो नहीं लग रहा लेकिन क्या करें हैं तो चलो कोई नहीं जल्दी से नहा लेते हैं तैयार हो जाते हैं रेडी रेडी हो चुके उना दोके और इस निकलते हैं और बैग भी बहुत सारे हो गए तो आते टाइम सिर्फ एक बैग था और यह खासकर बीटी के सादे असब होता ही है कि आते टाइम एक बैग आता है और जाते टाइम मतलब कितरे तीन-चार बैग हो चुके बैग क्या बड़े-बड़े हो जिसमें थोड़ा बहु तो मैं भी जा रही हूँ माही वह मजब लगाली तल भुवा चल निकलो तो फाइनली हम जा रहे है जा रहे है बड़दू बड़दू लड़दू है वो लड़दू है चुल लड़ जाल लो लड़दू माही भाप कि लिखान जांट चिराया इनर्जीर. मैं से लोगता है कि अ मतार सबसे जो देडिया. तल्लु एपन रगीजू गर्षाटर. पोड़ा चैनल डर्षापोड ना इंद शॉर्ग जो अभाए निय्टव जो जो बनाइद फिल्ग पेटें पिछलादे में पर गजो जोुके ने ने माजी को के कारें पार जो जो कर दो कर दो है हुआ हिए गया हुआ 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 है बड़कोट तो पहुंच गया हम जो गाड़ी थी जो घर से डिरेक्ट थे वो छूट गई क्योंकि उसमें इतने सारे सवारी थे कि जगई नहीं थी तो अभी यहां बड़कोट से करेंगे चोटी टैक्सी तो देखो अभी जा रहके हजबन पूसमी पे और भाई जो हमें बड़कोट नहीं सान всем 10.00 और अभाई जी को घुल में एचे एक सा महले हो अ, वाले जाओ। सबस्का लोहो गाओरिकमोר आरना dobr सारीत वेका जबारिकमोरिकमों लेकित आरना सब्स कर्णा में आड़कों आइस्क्रीम खा रहे हैं तो अभी रुके होए हैं हम खटो ना विकास नगर तो पॉच चुके हैं भुड़ा ही रखा याप इसलिए रुके क्योंकि बारिश आने लगई तो हमारा सामान है न चत्पे आठी चावल है कई भीग न जाए तो इसलिए पहिया उसको कवर कर रहे ह हम लोग पॉच चुके हैं जैरा दून और अभी बैट गए हैं अगार के लिए और मेरी सब्सक्राइब होई थी न कि बहुत जाड़ा तो अभी खर चलते हैं कि बाते कर रहा है क्यों इतनी बाते क्यों करता है अभी बिच्चोपनी रहा है हम लोग पहुच चुके हैं घर पहुंस तो हम लोग पहुच गे थे चार बजे लेकिन जैसे कि मेरी तपय बोजादा खराब होगी थी गाड़ी में तो मैं आके सीधे सो गई और अभी उठी हुच बजे अभी जैसे उठे क्योंकि मैंने खाना कुछ खाए नहीं था और हजबन ने खड़ा पड़ से हाई से मंगाई होगी बहार से नोडल और घर पर ही बनाए क्योंकि मैंने बिल्कुल भी रासने में पानी तग नहीं भी जब मेरी तबेत खराब होदी तो मैं कुछ भी नहीं खाती हो देखो यह बना दे हजबन नोडल्स घर पे बनाए अब खाते हैं क्योंकि भूख भी लग रही है मुझे नहाना था लेकिन मैंने सोचा कि सबसे पहले में कुपडे हैं तो जितना मुस्किल भैकिंग करनी होते हैं उस से जादा मुस्किल समेट ना होतास है तो लिख बने मायके सो मार्नी मैं सी इस पोड़ब हम ठीब vert彼 सब जो ब warranty हैं कि पहले बैक वही आज का जो डे था काफी अमेजिंग रहा और काफी अच्छी तरीक इससे नहीं पड़ गया तो अभी मैं शाम को थोड़ा सा नहा गई थी क्योंकि जो किट मोरिंग आज है नेक्स दे और जैसे की हम लोग पहुच चुके हैं देरदुण रहा तो आज सुबह-सुबह हम क्या खा रहे हैं मैं क्या खा रहे हों गरम कर यह जो हमारे आप मैंने दिखाय था आपको कि मेरे माने में लिए स्क्रीड़े बनाये थे और कुछ और एक एक उसने खा लिया था तो मैं सोच रही हूँ कि एक यह दो मैं अभी सुबह ब्रेकफास्ट में खाऊंगी तो मैं यह खा रही हूँ पास तो यह चाई और सीड़े खाएंगे और मुझे इतने पसंद है कि मैं खालो इनको चाड़ दिन तक तो मैं तो यह खा रही हूँ और लोग देखो क्या खाते हैं अभी घर की साफ सफाई करने इतने दिन तर भाई था वो बहुत बिजी रहता है तो डंग से साफ सफाई भी नहीं करा और जुर घर से इतना सारा सामान लाना उसको भी समेटना है कपड़े तो समेट दिया थे लेकिन सामान नहीं समेटना है और हमारा यह सुबह सुबह इस साफ सफाई के साथ मैं सोच रही हूं कि जो ये माई के से आ रखा है इसमें ये घर का आटा है और इसमें घर के चावले इसमें घर के आलू प्याज और लैसून है और इधर ये डाले हैं ये देखो ये डाले दे रखी है तिसारी तो ये समेटनी है समालनी है तो मैं सबसे पहले सोचओं कि आठा खराब हो जाता है जल्दी तो आठा भर की रख देंगे यह सब मतलब मेरी ममी लोग ममी ने दिया यह सारे उसके खेतों की है कुछ मेरी ताई लोगों ने वि दिया दालें तो इस सारी कि सब खेतों की अपने आपेदू इतना धन्दा था और या इतनी काम कर कर के थक हैं साफ साफ आई क्योंकि भाई ने साइड आपने देखा मेरी वीडियो में कि मेरे को लगबग सब छोड़ने आए मेरे ममी पापा भाई भावी मेरी बती जी दुसरी बती जी सब किस सब तब तक घर ने बट अ मतलब मेरे को गाड़े में पिठाया नहीं और हुआ ईकां ऐस ब्टार यिए जिया इसी चनलाहमेरो तो उंको लगता है कि अए वह companies करें छाड़ी है तो चाहे मैंए वह वह ओ गया मैं ठाश कर मेरे भावी उनको लग लग रहता है कि जिदरा भी है कमी है तो मतलब ही कि माई के वालों का ही प्यार होता है ऐसा और तो कोई नहीं कर सकता आप से ऐसे नियुस्वारत भाउ तो जादा वीडियो भी नहीं बना पाई तब इत खराब और मैं इतना इमोशनल भी थी कि मतलब बहुत खराब लग रहा था या नो दस दिन तक रहना वहां मा यूप के हाथ का खाना भावी के हाथ सब गाउं में फ्रेंड लोग तो जब माई के से आते हैं टार इन तो इतना ऊदास हो जाता है कि मनिय ने कड़ता आने कर लेकिन क्या करे एक रीथ है कि बेटी पर आयो जै तो उसे अपने घर आना ही पड़ता है खाना खाओ आँ आट सही के साथ खाने जा रहे हैं